फ्रेंड्स, एस एम टी चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, IRCTC का स्टॉक फ्लीट जो स्प्लिट होने वाला है, सबको जो वन इस टू फाइव जो शेयर मिलने वाला है, यहाँ पे एक शेयर जिसके पास है उसको एक शेयर के बदले में फाइव शेयर्स मिलेंगे। और अभी जो शेयर का प्राइस है two hundred, six hundred, two thousand six hundred sixty six, इससे नीचे आके कितना प्राइस होगा स्टॉक का प्राइस स्प्लिट होने के बाद, वो हम लोग देखेंगे। और आपको क्या बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और इसका क्या रणनीति होना चाहिए आपका, कितना लंबा टाइम तक आप होल्ड कर सकते हो, पूरा डिटेल्स हम लोग आप इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा, स्प्लिट का प्राइस क्या होने वाला है ये जानने के लिए और आप IRCTC में इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हो ये जानने के लिए। और आप फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हो, ये वीडियो देख रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हर रोज़ मिलता रहती है। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि IRCTC का शेयर प्राइस अभी जो है 2600 करीब, वो अभी स्प्लिट होने वाला है। और स्प्लिट होने के बाद जैसे जो फेस वैल्यू है कंपनी का पर इक्विटी वो है टेन रुपीज़, अभी फ़िलहाल टेन रुपीज़ है। और अभी ये जो स्टॉक स्प्लिट हो जाएगा वन इस टू फाइव हो जाएगा, यही टेन रुपीज़ वाला फेस वैल्यू फिर हो जाएगा टू रुपीज़, ठीक है। और इसको क्योंकि फाइव से डिवाइड हो जाएगा, ten divided by five two rupees हो जाएगा। अभी जो स्टॉक का प्राइस है two hundred, two thousand six hundred sixty six, फिर ये जो स्प्लिट होने के बाद स्टॉक का नया प्राइस हो जाएगा five hundred to five hundred fifty rupees only, ठीक है। फिर आप सोच रहे हो भाई ये तो बहुत ही सस्ता हो जाएगा IRCTC का, क्या कंपनी का कुछ प्रॉब्लम होगा, कंपनी में कुछ असर पड़ेगा? कंपनी में कोई असर नहीं पड़ेगा, कंपनी का जो वैल्यूएशन है एकदम इम्पैक्ट रहेगा, इंटैक्ट रहेगा, मतलब कोई वैल्यूएशन पर ये प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पे देखिए, this split won't have any impact to the company's valuation, इसका कोई असर नहीं पड़ने वाला है। असर अगर पड़ेगा तो इसका जो रिटेल इन्वेस्टर है उसके ऊपर, क्योंकि इसको बहुत ही सस्ते दाम पे मिलेगा 500 एंड 550 के रुपीस के अंदर अंदर, ठीक है। तो इसको आप खरीद सकते हो, क्योंकि काफ़ी इन्वेस्टर ऐसा है कि स्टॉक का प्राइस अभी बहुत ज़्यादा हो गया, इसके लिए इसको नहीं खरीद पा रहा है क्योंकि इसका बहुत कॉस्ट है, ठीक है, एक्सपेंसिव है। अभी मान लीजिए 500 रुपीज़ आ गया स्टॉक का वैल्यू, फिर काफ़ी इन्वेस्टर्स यहाँ पे खरीद पाएंगे 500 रुपीज़ का स्टॉक्स। पर यहाँ पे एक, अ, सुझाव यहाँ पे देना है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो प्राइस है वो कितना होना चाहिए, एक बार देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे 500 rupees to 550 rupees stock का प्राइस होने वाला है, 500 टू 550।
तो आप इसको 500 या 550 में मत खरीदे, ठीक है। जो बेस्ट वैल्यूएशन होगा आफ्टर स्टॉक स्प्लिट, यही सुझाव है, सजेशन दिया रहा, जा रहा है कि शेयर जब 450 टू 470 में बीच में आएगा उस टाइम आपको खरीदना है, ठीक है, with stop loss of 370। मतलब स्टॉक स्प्लिट हो जाएगा, स्प्लिट होने के बाद स्टॉक का प्राइस हो जाएगा 500 टू 550, ठीक है, इसके रेंज, इतना रेंज पर ये स्टॉक होगा। बट आपको यहाँ पे खरीदारी बिल्कुल नहीं करना है, स्टॉक थोड़ा नीचे आ जाएगा 450 टू 470, किसी भी रेंज पर, इसी रेंज पर आप किसी भी प्राइस में आप इसको बाई कर सकते हैं, ठीक है। और आपको स्टॉप लॉस कौन सा मेंटेन करके रखना है, स्टॉप लॉस मेंटेन करके रखना आपको 370 रुपीज़, ठीक है। तो 370 के नीचे जैसे आएगा आपको उसको सेल करके निकल जाना है, ठीक है। और आपको 450 लेवल में इसको ख़रीदना है। और आप कितना दिन तक होल्ड कर सकते हो, लाइफ लॉन्ग, जितना लंबा आप होल्ड करोगे उतना, उतना ही आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। क्योंकि IRCTC आपको पता है कि इसका नॉट ओनली टिकटिंग, इसका जो कैटरिंग एंड टूरिज्म का बिजनेस है, फूड बिजनेस है, बहुत ही बढ़िया है और लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा मुनाफा आपको इस स्टॉक से मिलने वाला है। तो इसको बिल्कुल आप मौका जाने मत दीजिए। 500 रुपीज़ जब स्टॉक का वैल्यू हो जाएगा तो आपको पैसा भी ज़्यादा नहीं लगेगा, इतना एक्सपेंसिव नहीं रहेगा। और 500, 550 स्प्लिट इसलिए किया है, one is to five rupees का फाइव का जो स्प्लिट इसलिए किया है सो दैट जो इन्वेस्टर्स है, रिटेल इन्वेस्टर्स, उसको ज़्यादा आसानी हो जाएगा स्टॉक को परचेस करने के लिए, ठीक है। क्योंकि 2000 रुपीज़ का स्टॉक्स काफ़ी इन्वेस्टर्स लोग एक्सपेंसिव है स्टॉक का प्राइस, इसलिए नहीं खरीद पाते हैं। तो इसीलिए जो स्प्लिट होने के बाद स्टॉक का जो नया प्राइस हो जाएगा उसी प्राइस में काफ़ी लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। बट आपका जो टारगेट होना चाहिए, जो खरीदने का टारगेट, बाई 450 रुपीज़ में बाई कीजिए और स्टॉप लॉस यहाँ पे 370 का मेंटेन करके चलिए। लॉन्ग टर्म जितना जल्दी, जितना लंबा टाइम के लिए आप इसको होल्ड करके रखोगे उतना ही आपको प्रॉफिट मिलेगा from IRCTC, Indian railway catering tourism company में से। और कंपनी बहुत बढ़िया है माय फ्रेंड, और भी ये स्टॉक्स भागने वाला है, काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको लॉन्ग टर्म में स्टॉक्स दे सकता है। जब भी पेंडेमिक सिचुएशन ख़त्म हो जाएगा, IRCTC स्टॉक जो है वो भागने लगेगा, आप उसको पकड़ नहीं पाओगे। तो आपको मौका है, जब भी स्प्लिट का प्राइस इफेक्टिव हो जाएगा तब आप इसको थोड़ा ट्रैकिंग कीजिए कुछ टाइम के लिए। आपको जब भी स्प्लिट का प्राइस 500 के टाइम पे दिखेगा, आपको, आपको दिखेगा उसका जो प्राइस वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। 500 प्राइस जब भी आएगा आप उसको बाई कर सकते हो। 500 लेवल में नहीं, 450 में लेवल में इसको बाई कीजिए और इसको अपना पोर्टफोलियो में बिल्कुल ऐड कर लीजिए। आपका पोर्टफोलियो में I I R C T C stock बिल्कुल होना चाहिए, मैं ये समझता हूँ फॉर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए। एंड इसको आप होल्ड करके रख सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छा डिविडेंड भी आपको मिलेगा, ठीक है। और इसका एक अच्छा चीज़ है, गवर्नमेंट के साथ इसका टाई अप है, तो इसका ये स्टॉक थोड़ा सेफ है, ठीक है। तो इसको आप बिल्कुल अपना पोर्टफोलियो में ऐड करके चल सकते हैं। वीडियो को थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना। एंड इसको आपको कोई भी कमेंट्स है, कोई भी सजेशंस है, ऑलरेडी आपके पास अगर IRCTC का शेयर है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। Thanks for watching. मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ अगले वीडियो में।